हे गाइस, कल के डेट में आपने देखा कि इन्फोसिस का जो रिजल्ट आया था, जिसके कारण मार्केट में काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली और इन्फोसिस में भी बहुत बड़ी बिकवाली देखने को मिली। लगभग 3000 करोड़ तक कोई बड़ा प्लेयर 3000 करोड़ तक का जो है माल बेच के निकल गया। बहुत बड़े बड़े प्लेयर हैं। तो देखो, अगर कंपनी अच्छी नहीं करेगी तो लोग प्रॉफिट बुक करेंगे ही और निकलने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अगर आप ऐसे बड़ी कंपनी में पैसा निवेश करते हो तो यहाँ पर आपको मतलब बहुत लंबे समय तक रुकना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि कंपनी बर्बाद हो जाती है, बिल्कुल नहीं, लेकिन फिर भी बड़ी कंपनी को इग्नोर करना सही रहता है। अब देखो, यस्टरडे ही देखते हैं Mindtree का रिजल्ट आया है। Mindtree के मैनेजमेंट ने बोला था कि भाई हम 20% का मार्जिन तो लाएंगे ही लाएंगे, ये उम्मीद था। मार्जिन कम किसने बोला था? मैनेजमेंट ने बोला था। कंपनी का मार्जिन कितना आया पता है? आप क्वार्टर रिजल्ट में जाके देख लो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 21% आया है। तो इसको बोलते हैं असली कंपनी, समझ में आया? ये कंपनी है, कंपनी वो क्या थी, वो डब्बा था। तो ये कंपनी है जो प्रॉफिट निकाल के देने वाली है। फ़र्क इतना ही है। देखो, ज़्यादातर लोग क्या होता है ना, बड़ी बड़ी चीज़ों पर ध्यान देते हैं। मैं आपको बोलूँगा बड़ी और छोटी में कोई फ़र्क नहीं है। जो कंपनी आपको प्रॉफिट निकाल के दे रही है उस कंपनी को खरीदो, बस इतना ही है। और कंपनी का शानदार क्वार्टर रिजल्ट भी आया है ऊपर से। यहाँ पर दो चीज़ आपको देखने को मिल रहा है, एक ईयर रेवेन्यू अगर आप चाहो तो देख लो और एक क्वार्टर है। यहाँ पर देखो Mindtree का जो प्रॉफिट है सर्ज 49% ऑन ईयर आपको बताया जा रहा है। Mindtree quarter four consolidated net profit rise eight percent, जो 473 करोड़ आपको देखने को मिला। बहुत ही मजबूत और अच्छा कर दिखाया है इसने। जैसे मैं आपको बता दूं, जब इन्फोसिस का रिजल्ट आया था तो देखो, जब भी रिजल्ट आता है ना तो सभी लोग बढ़ा चढ़ा कर दिखाते हैं, सभी लोग धमाका हो गया, बड़ा कर दिया, डिविडेंड दे रहा, तो ये केवल उकसाने वाली बात होती है, लेकिन होता ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल ऐसा कुछ भी नहीं होता। इन्फोसिस ने डिविडेंड दिया तो लोगों ने खरीद लिया, ये एक छोटा सा लालच था, मछली को फंसाने के लिए थोड़ा सा चारा डालना ही पड़ता है, समझ लो, वही यहाँ पर डाला गया और लोग फंस गए। और जब ऐसी बड़ी कंपनी डिविडेंड देगी तो भाई शेयर का प्राइस भी तो नीचे जाएगा, उल्टा कंपनी भी अच्छा खासा प्रॉफिट नहीं कर पा रही है, समझ लो। तो ये आपको बड़े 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 मतलब बातें बोल के आपको किया जाता है। बड़ी कंपनी कौन होती है, यहाँ पर देखो जो अच्छा प्रॉफिट करके दिखा दे, ये क्वार्टर रिजल्ट है। क्वार्टर रिजल्ट अगर आप देखोगे तो ये सेल्स आपको बताया जा रहा। दिसंबर की बात कर लेते हैं तो 2700 का है, और उसके बाद जो अभी करंट क्वार्टर रिजल्ट आया है मार्च का, जो 2897 करोड़ का है। अब इसमें से एक्सपेंसेस वगैरह भी होते हैं, बिल्कुल होते हैं, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी होता है, ये सारी चीज़ों का देखो, ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कंपनी ने बोला था 20% लाएंगे, लेकिन कंपनी ने लाया 21%। ईयर ऑन ईयर ये आंकड़े बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहे हैं यहाँ पर, और इसी की वजह से बिजनेस और तेज़ी से ऊपर जाता, उसको फोकस करो आप। उसके बाद नेट प्रॉफिट की बात कर लेते हैं तो 473 करोड़ जो आपको दिखाया मैंने वहाँ पर, और पिछले क्वार्टर में कितना आया था 438 करोड़। तो ये कंपनी ने इम्प्रूव किया है, इसको बोलते हैं इम्प्रूवमेंट।
पहले कंपनी ने 300 करोड़ का ही प्रॉफिट किया था पिछले साल सेम क्वार्टर में, और अभी देखो कंपनी ने कितना प्रॉफिट किया, 473, मतलब 500 करोड़ तो पहुंच जाएगा। तो ये है कंपनी। इन्फोसिस की बात करते हैं तो पिछले साल के सेम क्वार्टर में भी 5000 करोड़ का प्रॉफिट था, इस साल के भी सेम इस साल का जो क्वार्टर रिजल्ट है उसमें भी 5000 करोड़ का प्रॉफिट है, बस थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है। तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है? कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। मतलब पिछले एक साल से कंपनी उसी के आजू बाजू आजू बाजू चल रही है। लोगों का मानना होगा कि हाँ पता है इन्फोसिस का रिजल्ट अच्छा नहीं हुआ, बहुत सारे लोगों ने बोल दिया हो गया। अब आज के डेट में Mindtree का रिजल्ट अच्छा है इस वजह से वीडियो बना रहा हूँ। मैंने बोला ऐसा बिल्कुल नहीं, अगर आप बोलो तो मैं दूसरा एग्जाम्पल भी आपके सामने तैयार रखूँ, दूसरा एग्जाम्पल भी बोलो तो मैं आपके सामने रख दूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं, बहुत सारे कंपनी मैं आपको बता दूंगा, बस रिसर्च करने की देर है। चलो दूसरा रख देता हूँ, L&T Technology Services, ये तो 45,000 करोड़ का ही Market कैप है, जो Mindtree मैंने आपको बताया 65,000 करोड़ का Market कैप है। तो ये कंपनी तो उससे भी छोटा है, उससे भी छोटा है। मैंने आपको हर बार बोला है छोटी कंपनी पे ध्यान दो, छोटी कंपनी पे ध्यान दो। अब आ गए होंगे रास्ते पे, कल जब कल तक जो इन्फोसिस इन्फोसिस बोल रहे थे, इन्फोसिस का 8 लाख करोड़ का Market कैप है, कैसे चलेगा वो? इतना मोटा है, मतलब चलने में ही उसको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। बाकी आपकी मर्जी है। देखो 45,000 करोड़ ये कंपनी आपको कई बार मल्टीप्लाई करके दे सकता है, तो इस पे नज़र रखो, ये स्टॉक्स भी आपको प्रॉफिट निकाल के देगा। इसका क्वार्टर रिजल्ट भी आने ही वाला है, फिर देखना धमाकेदार रिजल्ट आएगा, तो फिर मत बोलना कि सर मुझे तो बाद में पता चला करके छोटी कंपनी है और अच्छा रिजल्ट परफॉर्म कर रही है। बड़ी कंपनियों के पास ऑप्शन बचता नहीं है, याद रखो, उनके पास ऑप्शन बचता नहीं है, और छोटी कंपनी के पास ऑप्शन ही ऑप्शन होता है। इस वजह से ये हर जगह प्रॉफिट कर पाते हैं और वो लोग नहीं कर पाते हैं। कुछ लोगों का मानना होता है कि भाई जो बड़ी कंपनी होती है, लार्ज कैप कंपनी होती है, वो सेफ होता है। तो मैं आपको बोलूँगा एफडी करवा लो, स्टॉक Market में क्यों आए हो, एफडी करवा लो, ज़्यादा सेफ रहेगा, है कि नहीं? सेफ्टी चाहिए तो गारंटी वाली सेफ्टी लो ना, गारंटी वाली सेफ्टी लो, ज़्यादा अच्छा रहेगा, है कि नहीं? अगर इससे भी ज़्यादा सेफ्टी चाहिए तो मैं आपको बोलूँगा बैंक में भी पैसा मत रखो, घर में रख लो। तो मैं आपको बोलूँगा कब तक, कब तक अगर मान लेते हैं जो लोग बॉर्डर पे हैं, जो लोग बॉर्डर पे हैं उनको बोल दिया जाए सरकार की तरफ से भाई तुम घर चले आओ, बॉर्डर पे बहुत रिस्क है, क्या करोगे वहाँ पर, आ जाओ, क्या हाल होगा बताओ। तो रिस्क लेना ही पड़ेगा, सबको रिस्क लेना पड़ता है। और जो लोग रिस्क नहीं लेते हैं, डर जाते हैं, तो मैं आपको बोलूँगा फिर कहीं प्रॉफिट नहीं कर पाओगे। मेरा मानना है अच्छी कंपनियों को खरीदो जो आने वाले पाँच सालों में आपका पैसा चार पाँच गुना कर दे, आने वाले दस सालों में आपका पैसा हज़ार दो हज़ार गुना कर दे। इसके लिए आपको रिसर्च करना पड़ेगा, रिस्क लेना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। ऐसा कुछ भी नहीं होगा। अगर किसी कंपनी में आप काम करते हो, नौकरी करते हो, जॉब करते हो, वहाँ पर प्रमोशन आपको तभी मिलता है जब आप रिस्क लेके कुछ और अच्छा काम कर दिखाते हो, है कि नहीं? आप पहले वाले काम ही करते रहोगे तो भाई उसमें आपको क्या प्रमोशन मिलेगा, क्या इंक्रीमेंट होगा आपका, कुछ नहीं होगा। तो बैठ के वही काम करोगे जीवन भर और फिर बोलोगे महंगाई बढ़ गई, महंगाई बढ़ गई। जो लोग मेहनत करते हैं, रिस्क लेते हैं, उनके ज़बान से कभी नहीं आता कि महंगाई बढ़ गई, सरकार ने ये बढ़ा दिया, वो बढ़ा दिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उनको। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री होगा, डिलीवरी चार्जेस फ्री होगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।